सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका फिफ्टी टू नंबर के वीडियो में दोस्तों। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आज का हमारा टॉपिक जो रहेगा how to avoid dash of machine by using macro. दोस्तों ये जो टॉपिक है शायद आपको कहीं पे सीखने को नहीं मिलेगा। ओके, तो इस वीडियो में बने रहिए, आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट बताता हूँ मैं आपको, ये नॉलेज आपको बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है। ओके, तो यहाँ पे आ, मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से मैक्रो का यूज़ करके आप मशीन के आ, जो हाइट ऑफसेट्स है वो अगर आपसे मिसमैच हो गया प्रोग्राम में तो आप उसे अवॉइड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिए दोस्तों, अगर आपके दोस्त भी हैं उनके साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि वो ये वीडियो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा मतलब काम में आएगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो जितने भी हमारे वीडियोज़ आप अगर देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसको बनाने को बहुत मेहनत लगती है। ओके, और अगर आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए हमारे हम टॉपिक को शुरू करते हैं आज। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों कि हमारा जो भी ब्लॉक है हम ऐसे चालू करते हैं शुरुआत, एम ज़ीरो सिक्स टी समझ लो फॉर एग्जांपल ज़ीरो वन है। ओके, ये है आपका टूल चेंज कमांड। ओके, बाद में आप यहाँ पे कुछ लिखते हैं G G ninety G fifty four X zero Y zero, ये आपका हो गया एक्स वाई पोजिशनिंग। ओके, बाद में आता है आपका G ninety G forty three H zero one. Okay, और बाद में आता है आपका ये एच ज़ीरो वन और जेड हंड्रेड, ठीक है। तो ये इस तरीके से है। तो ये जो दोस्तों है जी फोर्टी थ्री, ये हर बार आप यूज़ करते हैं। अगर आपको आप, आप अगर प्रोग्रामिंग करते हैं तो आपको ये पता ही है कि आप हर बार इसे यूज़ करते होंगे, करेक्ट। तो ये जी फोर्टी थ्री क्या है दोस्तों, ये G forty three tool length compensation है। Okay, tool length compensation in plus direction. अगर आपको इसके बारे में पता नहीं है टोटली, क्योंकि ये कोड बहुत ज़रूरी है, आपको समझना ही चाहिए ये कोड क्या काम करता है। ओके, तो अगर आपको नहीं पता है तो ऑलरेडी इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छा बना बना के रखा हुआ है, तो आप उसे चेक कीजिए, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ओके, तो ये कोड क्या करता है दोस्तों, जो एच ज़ीरो वन आप, आपका टूल अगर नॉर्मली टी ज़ीरो वन है तो यहाँ पे एच ज़ीरो वन ही लोग यूज़ करते हैं। ओके, क्योंकि ये मिसमैच ना हो, क्योंकि ये जो टेबल है आपका tool offset, टी जीरो वन मतलब आपका ये T zero one, okay, H zero one मतलब ये आपका एच जीरो वन, ओके। तो मतलब टी जीरो वन ये जो टूल नंबर वन है उसका हाइट है एच जीरो वन, मतलब एच जीरो वन मतलब वन ट्वेंटी वन फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये क्या करता है, आपका जो वर्क पीस है, समझो ये आपका वर्क पीस है, ओके, और बाद में ये आपका टूल है, ओके। तो ये जो वन ट्वेंटी वन है वो सरफेस से ऊपर रखता है हमेशा टूल को। अगर आपने ये नहीं दिया दोस्तों, डायरेक्टली आपने जेड हंड्रेड कर दिया, ठीक है, तो ये जो ट्वेंटी वन एम एम है हंड्रेड एम एम निकाल के ये आपके मशीन के अंदर घुस जाएगा। तो ये कोड हम हमेशा यूज़ करते हैं, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। तो इस कोड से आपका ये जो एस जीरो वन का हाइट है वो ऊपर कंपनसेट हो जाता है। कंपनसेट मतलब वो ऊपर रह जाता है उतना, और उस तरीके से आपको यहाँ पे ज़ीरो मिलता है। और बाद में आपको जो भी प्रिसाइज डेप्थ चाहिए किसी भी टूल के लिए या होल्स के लिए वो आपको मिल जाता है। ये इसका फंक्शन है, ओके। अगर आपने गलती से यहाँ पे एच जीरो टू लिख दिया दोस्तों, एच जीरो टू, ठीक है, तो क्या होगा, अगर आपके प्रोग्राम में बीस पचास टूल है फॉर एग्जांपल, और पचास टूल में ये करते समय आपने किसी ने किसी एक टूल पे गलती से टी जीरो वन को एच जीरो टू कर दिया, ठीक है, तो वो एच जीरो टू ये नहीं लेगा हाइट, ये हाइट लेगा, ओके, वन सिक्सटी, जबकि इसका एक्चुअल में हाइट जो है ना फिजिकली टूल में, इस टूल का वन ट्वेंटी वन है, ओके, और एच जीरो टू का हाइट लेगा वन सिक्सटी। अब वो हाइट फिजिकल वन ट्वेंटी वन है और एक्चुअल में मशीन लिया वन सिक्सटी, तो कंपनसेशन वन सिक्सटी का होगा, ओके। और कंपनसेशन के हिसाब से वो स्पिंडल का आपका जो जेड है ऊपर कम ज़्यादा रहेगा, और इस केस में आपका मशीन डैश हो सकता है। तो ये बात ध्यान में रखिए, एक तो आपको ये दोनों सेम लिखना है, ओके, अगर आप नहीं लिख सकते तो उसके लिए ये वीडियो है, ओके। तो इसे कैसे अवॉइड करें, ठीक है। तो दोस्तों एक कोड है, macro variable एक दोस्त फोर वन टू जीरो, ठीक है। तो ये macro variable क्या करता है, मैं इसको डेफिनेशन डेफिनेशन आपको बताता हूँ। Model information on blocks that have been specified by last minute T code, okay. तो ये ये ब्लॉक क्या करता है, ये टी कोड का ब्लॉक है। टी कोड मतलब ये जो ये जो नंबर आपने प्रोग्राम में लिखा है, लास्ट मिनट मतलब आपने इस लाइन के मतलब करंट लाइन जो मशीन रीड कर रही है, ओके, अगर मशीन ने ये राइट लाइन रीड की है तो इस लाइन का जो ये टी जीरो वन है, ओके, तो इसका जो ये नंबर है टी जीरो वन, तो मशीन ऐसे लिख देगा four one two zero equal to zero वन। ओके, मतलब ये जो कोड है, ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये हमेशा मशीन इसमें स्टोर करता है। अब ये फोर वन टू ज़ीरो क्या है, ये है सिस्टम वेरिएबल। ओके, ये इसे और ये मशीन मैन्युफैक्चरर बनाते हैं दोस्तों। Four one two zero is equal to zero हो गया यहाँ पे आने के बाद, ठीक है। तो ये यहाँ पे आने के बाद हमेशा हर बार जब भी ये T zero one two three four होता रहता है तो ये वैल्यू ऑटोमेटिकली इसमें ऑटोमेटिकली पेस्ट होती रहती है। लेकिन क्या लास्ट मिनट, मतलब अगर इसके बाद भी कुछ आया है तो वो उसे सेव कर देगा। अगर मैंने यहाँ से गलती से लिख दिया यहाँ पे टी ज़ीरो टू, तो ये वैल्यू वो भूल जाएगा, इस वैल्यू को यहाँ पे सेव कर देगा ज़ीरो टू, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। अब इस कोड का यूज़ करके आप किस तरीके से यहाँ पे यूज़ करके इसको आप सेव कर सकते हैं मशीन को डैश होने से। दोस्तों ये जो कमांड है, ओके, इसका एक सब प्रोग्राम रहता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप कॉल करते हैं टूल को, इसका एक सब प्रोग्राम रहता है, वो कुछ इस तरीके से रहता है। ओ समझो नाइन थाउजेंड वन, ओके, ये नाइन थाउजेंड की सीरीज़ हमेशा मशीन मैन्युफैक्चरर यूज़ करते हैं इस सीरीज़ को, ओके, हम नहीं यूज़ करते नॉर्मली नाइन थाउजेंड वन। अब इसमें कुछ रेफरेंस रहते हैं G ninety one, X zero, G twenty eight, मतलब इसमें प्री कंडीशंस रहती है। जैसे ही आपके ने, आप, आपका मशीन कहीं पे भी हो, आपने अगर ये टूल, ये M zero six T zero one या कोई भी टूल कॉल किया तो ये पहले मशीन को रेफरेंस कर लेता है ऑटोमेटिकली, मशीन अगर कहीं पे भी हो तो इसके सारे रेफरेंस के कोड यहाँ पे लिख रहते हैं। और इसके बाद में सबसे लास्ट इसमें भी एम सिक्स लिखा रहता है, ओके, और बाद में रहता है एम नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो दोस्तों इसमें हमें क्या करना है, इस प्रोग्राम को एडिट करना है। ये जो आपके मशीन के अंदर जो प्रोग्राम लिखा है एम जीरो सिक्स का, तो इसमें आपको ये कोड लिखना है फोर वन टू ज़ीरो। अभी एम नाइन्टी नाइन जो है, जो है इसको हटा देना है, यहाँ पे लिखना है हैश फोर वन, सॉरी यहाँ पे लिखना है हैश, कोई भी एक कोड लीजिए दोस्तों macro variable का, अगर मैंने वन फिफ्टी ले लिया फॉर एग्जांपल, लेकिन ज़ीरो से थर्टी थ्री नहीं लेना है क्योंकि वो लोकल वेरिएबल्स है। वेरिएबल्स क्या होते हैं ये अगर आपको पता नहीं है तो फिर से मैं वो उसका जो बेसिक का लिंक है मैक्रो का वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उसे देख लीजिए। यहाँ पे 150 है is equal to hash four one two zero, ठीक है, ये हो गया आपका लाइन। और यहाँ पे आ जाएगा एम नाइन्टी नाइन, मतलब आपको ये जो लाइन है वो ऐड करनी है आपके सब प्रोग्राम के अंदर टूल चेंज की, ओके। टूल चेंज का प्रोग्राम आपको यहाँ पे मशीन के अंदर सेव मिलता है, लेकिन वो रीड राइट होता नहीं, उसको कुछ पैरामीटर से रीड राइट अनेबल करना पड़ता है, ठीक है। ये हो गया 150। तो अभी क्या होगा दोस्तों, जैसे ही ये टी जीरो वन रीड करेगा, इसकी वैल्यू जो है टी जीरो वन की तो यहाँ पे आएंगी फोर वन टू ज़ीरो, ठीक है। और फोर वन टू ज़ीरो की वैल्यू इस लाइन के थ्रू हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दी 150 में, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो हैश वन फिफ्टी है, हमें यहाँ पे एच जीरो वन लिखा है, तो इसके अलावा हमें लिखना है एच हैश one fifty, okay, H hash one fifty. अब क्या हो गया इसका मीनिंग, अगर मैंने ये ये कमांड कॉल की है T zero one eight zero one value यहाँ पे आई फोर वन टू ज़ीरो में, और फोर वन टू ज़ीरो की वैल्यू वन फिफ्टी में पेस्ट की, और ये आपका सब प्रोग्राम है जो इसी लाइन पे रीड होगा। ओके, तो ये वैल्यू यहाँ पे आई, यहाँ की वैल्यू यहाँ पे आई, और जैसे ही आपका प्रोग्राम नीचे आया ब्लॉक्स में, आपको या आपने यहाँ पे डाल के रखा है एच वन फिफ्टी, तो ये आपका one fifty is equal to one था, इसलिए एच ज़ीरो वन ले लिया। ओके, मतलब ये जो एच वन फिफ्टी है आपको हर प्रोग्राम में जितने भी आपके टूल्स हैं सारे के सारे, उसमें आपको H zero one zero two zero three जैसे ये टूल्स है, इसके हिसाब से लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आप डायरेक्टली एच हैश वन फिफ्टी हर हर जो भी टूल है उसको आपको लिखना है एच हैश वन फिफ्टी। अगर आपने यहाँ पे वन फिफ्टी यूज़ किया है, जो भी वेरिएबल आप यहाँ पे यूज़ करेंगे उसको यहाँ पे आप लिखना है। मतलब अगर पचास टूल है तो पचास टूल सारे के सारे आप, आपको लिखना है हैश वन फिफ्टी, वो ऑटोमेटिकली इस कोड के हिसाब से यहाँ पे हाइट ले लेगा। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि आपने अगर गलती से ये वन टू का जो ये है प्रॉब्लम वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, मतलब यहाँ पे प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा आपका, ठीक है। तो आपको ये प्रोग्राम एडिट करने के लिए कुछ पैरामीटर्स लगेंगे, अगर आपको करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। लेकिन ये कोड इंपॉर्टेंट है, hash four one two zero Fanuc में ये सारा टी कोड का इन्फॉर्मेशन हमेशा सेव करते रहता है। लेकिन एक बात और है दोस्तों, ठीक है, ये जो लाइन्स है एम ज़ीरो सिक्स और टी ज़ीरो वन और एच फोर्टी थ्री, इन लाइन्स के बीच में आप कभी भी वेटिंग टूल का जो टी कोड देते हैं, कोई कोई लोग ऐसे देते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे टी ज़ीरो टू डाल दिया तो ये ये वैल्यू भूल जाएगा, टी ज़ीरो टू इसमें आएगा फोर वन टू ज़ीरो में, four one two zero one fifty में आएगा और वन फिफ्टी यहाँ पे रीड कर लेगा जो कि टू रहेगा और रॉन्ग ऑफसेट में मशीन डैश हो जाएगी। तो आपको वेटिंग टूल यहाँ पे देना नहीं है। कहाँ से M zero six T zero one यहाँ से लेकर जी फिफ्टी फोर्टी थ्री का जो वैल्यू लाइन है उनके बीच में नहीं देना है। इसके बाद में अगर आप दे दिए कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। इसके बाद में इस लाइन के बाद में आप वेटिंग टूल का कोड दे सकते हैं। लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये एम ज़ीरो सिक्स कॉल कर दिया तो यहाँ पे वेटिंग टूल डाल देते हैं, जैसे कि जैसे ही वेटिंग टूल डाल दिया वो टूल मैगजीन से होके वेटिंग के लिए आके खड़ा रहता है ताकि साइकिल टाइम कम हो। तो ये अच्छी स्ट्रेटजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये टी ज़ीरो टू आपको एच फोर्टी थ्री के बाद के लाइन को देना है, ओके, क्योंकि बाद में भी बहुत सारी लाइन्स रहती है आपके प्रोग्राम में, आप वहाँ पे आसानी से दे सकते हैं उसको, ठीक है दोस्तों। मेरे ख्याल से आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। आ, ये वीडियो शायद आपको कहीं मिलेगा भी नहीं, ओके। तो अच्छा लगा तो आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, उन्हें भी बताइए कि ये इस तरीके से होता है। और इसमें कुछ भी आपको डाउट है जो मैंने वीडियो में मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाया प्रॉपरली, मैंने जितना होने करना था उतना कोशिश करा मैंने, ओके। अगर आपको नहीं समझ में आ, आया कुछ कुछ भी तो आप मुझे कमेंट में लिखिए। और जो भी आ, हिंदी नहीं समझ पाते, those people who can write the comment here, okay, I will try to explain in comment box, or maybe I will make one video on in English language, okay.
सो दोस्तों, मेरे ख्याल से आपको पूरा टॉपिक मैंने कवर कर दिया है। समराइज़ मैं आज करूँगा नहीं क्योंकि ये क्रिटिकल प्रोसेस है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर कीजिए प्लीज़, और सब्सक्राइब भी कर दीजिए अगर आप नए हैं तो। हम यहाँ पे macro variables और मशीन के रिलेटेड नए टॉपिक हमेशा अपलोड करते रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you very much, bye bye.